नमस्कार दोस्तों, ओवैसी के ऑल इंडिया मजलिस-ए-इत्तेहाद-उल मुस्लिमीन पार्टी की बिहार चुनाव के बाद बहुत चर्चा है, क्योंकि वामी, कामी व जहरीले उदारवादी बिहार में महागठबंधन के नुकसान के लिए ओवैसी को जिम्मेदार ठहरा रहे हैं। एक दशक पहले तक AIMIM कांग्रेस की सहयोगी ही थी। चुनाव लड़ना उसका भी मौलिक अधिकार है। यह तो अन्य दलों की जिम्मेदारी है कि वो अपने वोट बैंक को सुरक्षित रखें। भारत में मुस्लिम नेतृत्व वाली तीन राजनीतिक पार्टियां हैं, जम्मू कश्मीर को छोड़कर जो एक मुस्लिम बहुल राज्य है। पहली असदुद्दीन ओवैसी की AIMIM, दूसरी बदरुद्दीन अजमल की AIUDF the All India United Democratic Front और तीसरी है केरल की इंडियन यूनियन मुस्लिम लीग। इन तीन पार्टियों में से दो इंडियन यूनियन मुस्लिम लीग और AIUDF कांग्रेस की सहयोगी है और ओवैसी पूर्व में कांग्रेस का सहयोगी रह चुका है। मिला जुलाकर भारत में कांग्रेस ही अलगाववादी पार्टियों की जनक व सहयोगी रही है। बदरुद्दीन अजमल की AIUDF का प्रभाव असम के कुछ जिलों में है। AIMIM हैदराबाद के आसपास केंद्रित है और केरला के कुछ जिलों में इंडियन यूनियन मुस्लिम लीग मजबूत है। जब पिछले साल राहुल गांधी केरल से लोकसभा चुनाव लड़ने गए थे तो उनके साथ हरे झंडे और कपड़े में इसी पार्टी के लोग थे। कुछ क्षेत्रों के अलावा भारतीय मुसलमानों ने विभाजन के बाद से कभी मुस्लिम दलों का समर्थन नहीं किया है। आजादी के बाद से मुसलमानों ने पाकिस्तान दिलाने वाले कांग्रेस और बाद में समाजवादी या जनता परिवार पर भरोसा किया है। मुसलमान अपने बल पर जम्मू कश्मीर के अलावा कुछ ही जगहों पर अपने दम पर चुनाव जीत सकते हैं। बिहार का सीमांचल, पश्चिम बंगाल का मुर्शिदाबाद इलाका, हरियाणा का मेवात, यूपी के सहारनपुर, असम के कुछ बांग्लादेश से लगे जिले मुख्य हैं। मुस्लिम पार्टियों के पास उन क्षेत्रों में हमेशा एक मौका होता है जहां मुस्लिम आबादी 30% से अधिक है। इसलिए ओवैसी की AIMIM ने महाराष्ट्र में औरंगाबाद, जिसमें 30% से अधिक मुस्लिम आबादी है, की विधानसभा सीटें और बिहार के मुस्लिम बहुल सीमांचल में 5 सीटें जीती है। ओवैसी पारंपरिक कपड़े पहनने वाला एक नई पीढ़ी का अंग्रेजी और उर्दू भाषी मुस्लिम नेता है, जो प्रत्यक्षतः कई मामलों में भाजपा और मोदी से लोहा लेने से डरता नहीं है। ओवैसी अयोध्या के फैसले और ट्रिपल तलाक बिल का विरोध करने वाला सबसे प्रमुख मुस्लिम नेता है। बिहार की मुस्लिम बहुल किशनगंज सीट ने उन्नीस सौ बावन और उन्नीस सौ सड़सठ में केवल दो बार हिंदू विधायक चुना है, लेकिन फिर भी उस इलाके में मुसलमानों की हालत अच्छी नहीं है। पिछले साल AIMIM ने इस सीट को उपचुनाव में जीता था, लेकिन इस बार हार गई।
तथाकथित धर्मनिरपेक्ष दलों ने मुसलमानों को एक वोट बैंक समझ लिया है। उन्हें लगता है कि उन्हें भाजपा के डर से उन्हें मुस्लिम वोट मिलेंगे, इसलिए कई राजनीतिक दल जैसे कांग्रेस, राजद, टीएमसी, वामदल, आप आदि भाजपा का मुकाबला करने के लिए नरम हिंदुत्व के रास्ते पर चलते हुए अचानक राहुल गांधी शिव भक्त बन जाते हैं, अरविंद केजरीवाल हनुमान भक्त बन जाते हैं और तृणमूल तथा वाम मोर्चे पश्चिम बंगाल में हिंदू त्योहारों का आयोजन शुरू कर देते हैं। यह स्वाभाविक है कि मुस्लिम समुदाय यह गौर से देखता रहता है और मौका मिलते ही चौका जड़ देता है। यह राजद और कांग्रेस को दंडित करने का उनका तरीका हो सकता है। इन तथाकथित धर्मनिरपेक्ष दलों को लगता है कि मुस्लिम जाएंगे कहां और उन्हें तो उन्हीं को वोट देना होगा। उनका मुख्य मुद्दा यह है कि हम आपको भाजपा से बचाएंगे और इससे ज्यादा वो कुछ नहीं करते हैं। क्या कोई Congress, RJD, TMC, left, BSP आदि के 2020 में एक महत्वपूर्ण मुस्लिम नेता का नाम बता सकता है? नहीं, एक भी नाम नहीं दे सकता। यह हर मुस्लिम समझता है, क्योंकि दुनिया भर में कोई भी मुसलमानों को ऐसी बातों से बहुत समय तक गुमराह नहीं रख सकता। बिहार का चुनाव परिणाम इन तथाकथित सेक्युलर पार्टियों के लिए एक संदेश है कि केवल भाजपा का डर दिखाकर मुस्लिमों का दोहन करने का समय गया, क्योंकि वो अब खिलाफत आंदोलन वाली अपनी जड़ों में वापस जगह ढूंढ रहा है, जहां कट्टरपंथ व भारत के टुकड़े करने के मंसूबों को हवा मिलती हो। Thank you very much. जय हिंद।